मुझे आपके लिए एक मैजिक एक्टिविटी अब बहुत ही इंट्रेस्टिंग एक्टिविटी इसमें आप तू और त्री डिजिटी इसमें की मल्टिप्लाइ विदाउट पैंजिल के कर सकते हैं और सामने वाले व्यक्ति को आप इमेजड कर सकते हैं की देखिये हमने विदाउट पैंसल की तरह पड़ी कैल्कुलेशन जल्दी कर दी तो इस एक्टिविटी को बनाने के लिए आपको चाहिए होंगी कुछ पैंसिल्स कुछ पैंसल्स आप ले सकतें किसी भी कमपनी की आप इनको सेम कलर भी कर सकते हैं उसके बाद आपको चाहिए एक थर्मा कौल का पीस उसके बाद इसी पीस के साइज का आपको एक ग्राफ पेपर लेना है ठीक है इस पर बॉक्स बने होते हैं आप मैट्स की जो बॉक्स वाली कोपी आती है उसका पेज भी ले सकते हैं आपको चाहिए कुछ आल पिन्स इसमें सपोर्ट लगाने के लिए और आल पिन को लगाने क और फेविकोल थेक है इस तरह से इस जमानों को तो आएद चलिए अगर आपती दग आपने हमारे चेनल को लाइक और सबस्क्राइब नहीं किया आ है तो हमारे चनल को सबस्क्राइब करें ताकि हम आपको इसी तरह की अच्छी अक्टिविटी लाते रहें और उसको बैल ऐ अगर हुआ प्रेस करें जिससे आपको हमारी वीडियो की नॉटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहें तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किये इस अक्टिविटी को तो सबसे पहले हमें एक ग्राफ पेपर को एक स्क्वाइड या रेक्टेंगुलर शेप के थर्मकॉल थर्मकॉल आपको बारीक वाला लेना है मोटा वाला नहीं लेना अगर फिर इससे बारीक वाला लेने के वज़े से आपके जो आल्पिन इसमा अच्छे से लग सकती हैं आप आल्पिन इसली लगा सकें ज्यादे हार्ट सफिस ना ले नहीं तो आपके आल्पिन उसमें नहीं लग पाईगी अब हम यह इसको उपर इस तरह से टेप या फेविकॉल की हैल्प से इसको यहां पर पेस्ट करेंगी तो चलिए पेस्ट करते हैं इसको तो अध्यान रखें जब आप टेपिंग करें तो इस पर टेप पर सरवट ना है और सेफटी के साथ आप बर्खेंगे अब आपको क्या करना है आपको आल्पिन्स लेनी है और इनके हर एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स पर इस तरह से मैं आपको बता देता हूं किस तरह से लगानी है जहां भी आपके इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स हैं इस तरह से इसको गाड़ना है इस तरह से आप गाड़ सकते हैं हर एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स पर आपको इस तरह से आल्ल पिन्स लगानी है इसमें सब ही मैं तो चलिए हम लगा लेते हैं पिन्स को देखे स्टुडेंट्स इस तरह से हमने थर्मा कोल के पीस में यह आल पिन्स को लगा लिया है हमने हर इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर हमने एक एक आल पिन इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट सीधी आपको इस तरह से लगा लेनी है ताकि यह आपको एक ही लाइन में लगभग लगभग दिखें तो इस तरह से आपको चार-चार की लाइन बनानी है हम आपको इसमें सिखाएंगे हम एक है टुबाइ टुडिजिट का कैसें आप मल्टिप्लाई कर सकता है वह दो déplसे एए वगरा की help से तो देखें चार-चारीन हमने इसमें लगाई है और चार ही हम इसमें यह इंदा लगाई है तो आप इसको कम्प्लीट भी फिल कर सकते हैं ठीक हैं तो हमें जितने नीट थी हमें फिलहाल उतनी इसमें लगा ली हैं तो हम आपको 2 by 2 का चाहेंगा अगर आपको 3 by 3 का चाहें तो आप उतना ही और ऐसे low row बनाने हैं आपको 1 row, 2 row, 3 row जो हम एक एक छोड़ के use करेंगा तो यहाँ पर 2 row work कर रही हैं वैसे अगर आपको 3 by 3 का multiply कर करना तो आपको 1, 2 और एक row और चाहें होगा वैसे इधर आपको 1, 2 और एक row और चाहें होगा तो आपको थोड़ा बड़ा बनाना होगा 3 by 3 की जिए आपको calculation कर सकते हैं तो इसमें हम 2 by 2 की calculation करके आपको बताएंगे तो इस तरह से आप यह prepare कर लें और फिर यह work किस तरह से करना है हम आपको वह बताते हैं चाहिए देखते हैं इसके बाद आपको लेनी है pencils जब आलपिन लगाएं तो आप ध्यान रखें जो आलपिन है आपको बिग वाले boxes के intersecting point पर लगानी है यह तरह से dark वाले होते हैं बड़े वाले box जिसको कहते हैं उन पर आपको उन्हीं intersecting points पर यह आपको आलपिन्स लगानी है इस तरह से चलिए students हम सिखाते हैं अब आपको इस पर multiply कैसे करनी है तो students suppose करें हमें इसमें multiply करनी है 22 की बारस है यानि की 22 की multiply आपको 12 से करनी है तो किस तरह से करेंगे आप इसको थोड़ा से इस तरह से तिर्चा रखेंगे इस तरह से ताकि vertex आपकी तरफ हो दो vertex इस तरह से आपको थोड़ा से तिर्चा रखना है अब आपको 22 में 2 और 2 4 होता है तो इस तरह से आपको 4 pencil चाहेंगे अब 22 तो आप स्टार्ट रखेंग एक pencil यहां रखेंगे और एक pencil आप यहां रखेंगे इस तरह से यह होगा आपका 2 वैसे ही इस side से नीचे से आप दूसरी pencil रखेंगे यह 1 और यह आपका 2 तो इस तरह से यह आपकी 122 डिप्रेजेंट करता है यह 2 और यह 2 इस तरह से उपर से आपको start करना है डिजिट को रखते हुए 22 उस तरह से आपको 12 की multiply करनी है 12 की multiply करके फिर आपको इसी side से start 12 में आपका 1 और 2 3 होता है तो आपको चाहिए 3 pencils तो इस तरह से आपको यहां से start करना है रखना तो आप रखेंगे यह हो गया आपको 1 आपको चाहिए 12 दूसरी digit आप उपर से रखेंगे आप यह 2 के लिए आपको 2 digits आपने इसको रख दी तो बस आपकी यह calculation हो चुकी है आपका answer है 264 अब हमने कोई calculation नहीं कि बस pencil को रखा और answer बताया तो आईए हम आप आपको बताते हैं यह work कैसे करता है तो देखिए students इसमें आपको जो आपने 22 ऊपर की नंबर नीचे वाली pencil से represent करनी है आपका 22 था 22 में पहली digit 2 तो 2 pencil यूज़ करेंगे दूसरी digit भी 2 तो दूसरी 2 pencil यूज़ करेंगे फिर जो नीचे की नंबर है 12 इस साइट से आप रखेंगे तो 1 उसके बाद 2 तो 2 pencil उपर अब आपको इस तरह से यहां से start करना intersecting points देखिए यहां पे आपके मैं थोड़ा उपर से दिखा देता हूं intersecting point यहां पे आपके दो intersecting point है एक और एक दो इन दोनों intersecting point के उसके बाद आपको देखना है इस तरह से यह total intersecting point आपको करने है तो देखिए 4 intersecting point यहां है 1, 2, 3, 4 और 2 नीचे total intersecting point कितने हो गया आपके 6 तो यह हो गया 2 फिर ही हो गया आपका 6 और फिर यहां intersecting point कितने है थर्ड डिजिट के लिए 1, 2, 3, 4 तो यह हो गया आपका 264 तो यह आपका answer हो गया 22 की multiply 12 से 264 तो है ना बहतरीन activity आई हम एक example और लेके आपको इसमें समझाते थे हैं यह activity आपकी कैसे work करते है चलिए students हम multiply करते हैं अब हम करते हैं 21 की multiply 21 से 21 पहले हम इधर से रखना शुरू करेंगे 21, 2, 1 यानि कि 3 पैंसिल आप digits को जोड ले 21 में आपका होता है 3 पैंसिल 20 के लिए पहले 2 रखेंगे आप उपर से इस तरह से 2 पैंसिल आप रखेंगे यह हो गया आपका 20 21 के लिए एक पैंसिल फिर आप नीचे से रखेंगे यहां से तो यह हो गया आपका 21 अब आप दूसरा भी आपको 21 रखना है तो आप अलग कलर की पैंसिल ही उस कर सकते हैं आपने पहले 21 उपर से रखा था आप यहां नीचे से शुरू करेंगे तो आप 20 के लिए टू पैंसिल यहां रखेंगे एक एक लाइन छोड़के आप रख सकते हैं ताग आप में टैसेक्टिंग पॉइंट में आपको प्रॉब्लम ना हो और 1 के लिए एक पैंसिल आप यहां रखेंगे इस तरह से यहां आपका 21 होगे अब आपका आंसर कि इसका आंसर आपको क्या सुनद मारा है तो अब हम इसका आंसर आपको बता देते हैं तो इस तरह से यह एक एक एकटिविटी है जो आपकी वर्क करती है आप इससे 2x2, 3x1, 1x3 कितनी भी digits का आपको calculation कर सकते हैं बस आपको इसमें क्या need होगा उतना ही बड़ा board आपको बनाना है जितनी बड़ी आपको calculation करनी है तो इस तरह से calculation वर्क करता है तो आप I hope आपको ये activity बहुत पसंद आई होगी तो हमाइरे comments में लिख के आपको बताएं कि आपको ये activity कैसी लगी ताकि हम ऐसी मज़ेदार activities आपके लिए लाते रहें उसके लिए आप बने रहे हैं आपके अपने channel pioneer institute 171983 पर और एक puzzle हम comments के लिए आपको दे देते हैं हम आपको multiply कर लेते हैं 22 22 की 22 से तो हम यहाँ एक pencil और use कर लेते हैं अब आप बताईएगा कि इसका answer आपका क्या है comment box में आप यह हमारी multiply होगी 21 की 22 से तो 21 की 22 से multiply आपकी क्या होगी comment box में आप इसका answer लिख के भेजें और अपना name लिखें अपना place लिखें ताकि हम समझ सके हमारी वीडियो कहां तक पहुच रहे हैं तो चले स्ट्रोंट्स एक 3-digit की multiply भी हम आपको बता देते हैं इस पर कैसे work करती हैं तो 3-digit की multiply में आपको 111 की multiply हम 111 से बता रहे हैं तो हम 111 के लिए थ्री वन तो वन के लिए ये पैंसिल दूसरे वन के लिए ये पैंसिल और तीसरे वन के लिए ये पैंसिल हमने यूज की है तो थ्री वन है तो तीन पैंसिल हमने यूज की है फिर हम दूसरे 111 के लिए हमनो यह हां से start किया है फर्स्ट वन की डिजिट के लिए ये वाली अगर आप जादे बड़ी डिजिट लेगे तो उसमें ही उतनी जादे ये पैंसल यह है कर आप लेते मुझे 1 के लिए यहूद आपको लगानी होती फिर वहां पर 1 Cel ले रहे हैं 111 ताकि आपको प्रोसेजर समझ महां सके तो इसकी मल्टिप्लाई को समेटिव करने के लिए आपको क्या करना होगा देखिए जो आपकी फर्स्ट डिजिट है वह यह वाली इंटरसेक्टिंग पॉइंट बताएगी जो सेकंड डिजिट है वह आपकी यह वाली इ बताए जो हए तो चलि अच्रीट डिजिट की मल्टिप्लाई वह हम आपको बताएगा तो के tip लिए और रहे हैं कि हम111 के लिए 3 फैंसल में गिलिए पैंसल दूसरे के लिए यह पैंसल थीसे पैंसल हमने यूस किया है तो 3 1 है तो 3 pencil हमने यूज की हैं फिर हम दूसरे 111 के लिए हमनो यह हां से start किया है 1st 1 digit के लिए ये pencil, 2nd के लिए ये वाली और 3rd 1 के लिए ये वाली pencil अगर आप जादे बड़ी digits लेंगे तो उसमें ही उतनी जादे pencil जहें अगर आप लेते 1 रे 21 तो 1 के लिए एक फिर हाद 2 pencil आपको लगानी होती फिर वहाँ पर 1 तो हम simple ले रहे है 111 ताकि आपको procedure समझ महां सके तो इसकी multiply को summative करने के लिए आपको क्या करना होगा देखिए जो आपकी first digit है वो यह वाली intersecting point बताएगी जो second digit है वो आपकी यह वाली intersecting बताएगी diagonals उसके बाद जो third digit है वो यह वाली बताएगी आपको यह वाला diagonals और जो fourth digit है वो यह वाला diagonals आपको बताएगा और जो लाज़ डिजिट है वो यह intersecting point पता आएगा तो देखे 111 के 111 से जो multiply होगी वह आपके होगी आएगा 1, 2, 3, 2 और 1 तो आपका answer हो जाएगा 12,321 तो यह आपका answer हो जाएगा 1, 2, 3, 2, 1 तो 111 के multiply है आप 111 से करेंगे तो आपका answer होगा 1, 2, 3, 2, 1 यानि की 12,321 आपका answer होगा तो इस तरह से आप 3 digits के multiply भी कर सकते हैं आप अगर थोड़ा बोड़ बनाएगे तो उतनी ही digits बड़ी आप कर सकते हैं तो यह activities हैं आप इसको map ने math subject में बना सकते हैं तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप comments box में बताएं और जो हमने आपको पजल दी है उसका answer भी आप हमें comment box में लिखके बेश सकते हैं और बने रहे हैं आपने चनल पार इन इस चैनल पर आए हैं तो वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तक ऐसी activities हम आपके लिए लाते रहें और आपको notification उसकी मिलती रहे time to time तो थैंक्स पर वाचिंग यूर चैनल पार इन इस्ट्यूर वन सर्विन नाइन एट्री यूर दियर सचिंसर्ट कर दो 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 कर दो